अब्लो कैसे हैं आप सभी उमीद करती हूं आप सभी छीक होंगे तो आज हम् आज मैं आप लोग को मेरे घर हमारे जो नया घर बना था उसका घर अपनिंग्ग का जो वीडियो है वही शेयर करूंगी पर यहां पर कहीं पर वीडियो है कई पर फोटो है जो मैं आप लोग साथ शेर करी हूँ और ये वीडियो ना मेरी भांजी बनाई थी मेरी छोटी नना की बेटी तो इसलिए एक जैसा हर वीडियो नहीं है तो यहां से हमारा वीडियो स्टार्ट होता है तो अभी हमना हमारा जो नया घर है उसको लेकर घूमें सदंगे तो यहां पर मैं यह जो कूला बोलते हैं यह सरपर लेकर उप्रें इसमों में दिया वगेरा घग्राड़ा को जो चड़ाते है नौ 70 बहुत कुछ होता है वो सब है इसमें और यहां पर मेरी जोटी ननन्анд हाथ में दिया पकड़ी है फिर मेरी ससुमा ऐक कलश पक तो यहां पर घर का शुद्ति वगर ब्राम्मन कुछ-कुछ मंतर पड़ते हैं फिर यहां से घूमते हैं तो यह पर हम लोग तीन चक्कर लगाते हैं तीन या पांच राउंड लगाना पड़ता है घर को लेकर तो वहीं यहां पर हम कर रहे हैं अभी वैसे वीडियो में बहुत कुछ मैं आप लोगो दिखा नहीं पाई क्योंकि उसका वीडियो बना ही नहीं अगर पहले पता होता कि ये वीडियो मैं आप लोग सा शेर करूँगी तो अच्छे तरीके सा वीडियो करती पर वो अपने फोन पर थोड़ा थोड़ा वीडियो करी थी, वही मुझे भेजी तो मैं उसी से एक अच्छा सा वीडियो बना कर दिखाने की कोशिश करी, तो इसमें थोड़ा थोड़ा मैं आप लोगों दिखा रही हूँ, यह हमारे घर का सामने वाला इरिया, यहाँ पर चो तो उसके बाद अभी यह हमारा घर का मंदिर घर है, हमारे नए घर का मंदिर घर है, वही पर यहाँ पूजा हो रहा है, तो यहाँ पर अभी पूजा विधी बहुत कुछ होगा, तो वो मैं आप लोगों को पूरा नहीं दिखा पाऊंगी, तो यहाँ पर पूजा स्टार्ट हो चुका था हमारा, और यहाँ पर भोग वगेरा लगा रहे थे ब्रामन जी तो बस वो जो जो कह रहे हैं वही हम नियम वही पालन कर रहे हैं तो यहाँ पर पहले पूज़ा कर लेते हैं उसके बाद हम बाहर आ चुके थे यहाँ पर तुलसी पेड का नीचे भी पूज़ा कर रहे हैं फिर हम अंदर आ गए यहाँ पर मेरी सास मैं मेरी चोटी नना मेरी बेटी सब हम लोग यहाँ हैं फिर उसके बाद हम यहां यग करने के लिए बैठे थे यहां पर यग चल शुरू हो चुका है तो देखें यहां पर हम घर के सब सब बैटे हैं मेरी सास मतलब ममी पापा मेरी जेठानी और मेरे जेठ बाद में आये यहाँ पर अभी नहीं है और मैं मेरे हजबन और मेरे छोटी ननाद मेरे छोटा जीजाजी सब यहाँ पर हम लोग यह में बैठे थे तो यहाँ पर यह यह बहुत टाइम लगा यह बहुत टाइम तक हुआ था तक हुआ थे तो यह बहुत टाइम लगा यह बहुत टाइम बहुत टाइम लगा जीजाजी सब यहाँ. तो उसके बाद यग खतम हो चुका था उसके बाद यहां अभी वो धूप का जो धूआ है ना वही सारे घर पर प्रामन जीर दिखा रहे हैं यहां धूप से जो धूआ अच्छोबागि एक अधूप से एक रहे हैं यहां लगाते हैं वही सारे घर में घुमा रहे हैं कि दो हुआ है कि मैं जोंब यहां जाता है। है झाल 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 दोद बी गिराते हैं वह करी थी पर उसका वीडियो नहीं है दोद भी फिर उबाल कर नीचे गिराई थी यहां पर यह हो चुका था उसके बाद जो हम लोग यग करें उसमें जो राख हुआ था उस राक से और घी से ना यहां पर टीका बनाए फिर उसी को ब्रह्मन जी सबको लगाये और बाकी का सब मिल जीठानी सबको लगा रही है यग करने के बाद जो राग बनाता उसी से लगा रही है उसमें घी लगा कर तो यह टीका लगाते है तो यह भी यह सब को लगाईगी यह टीका और यह तीके मेरे बेटी गूम रही है यहां से और अभी पूरे घर पर शांती जो जल है वो पूरे घर पर छिटा रहे है यह पा पानी पूजा करने के बाद यह पानी ना अलग से ब्राह्मन जी बना कर देते हैं तो यहां पर खुदी सारा जगा दे रहे थे चिटा दिये और उसके बाद सब खाने के लिए यहां लोग बाहर पंडाल बनाए थे तो यहां पर सब खा रहे हैं खाना पीना चल रहा है प्रशाद वगेरा सब खा रहे हैं और फिर हम फैमली फोटो वगेरा कीच रहे थे और ये रात का वक्त है, रात को हमारे घर में फिर क्रितन भी दिये थे, यहाँ पर रात को हमारे जो नया घर है, इसमें क्रितन चल रहा है, और आज का दिन ये घर खाली नहीं रखना है, आज हमें घर पर रहना है सबको, तो ये क्रितन रात 11.30 बजे तक चला, उसके बाद ज तो मैं जितना दूर वीडियो था मैं सब मिला कर आप लोगो थोड़ा थोड़ा करके दिखाई अगर आप लोग अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर करिएगा झालबाल बठके जरूर कर दो एक लाइक सुप वालाइक दिखा लोगभा हो